नमस्कार दोस्तों, disha सालियान मामले में जो सरगर्मी है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है और एक बार फिर से हंगामा मच गया है, क्योंकि nitesh rane ने एक ऐसा सबूत पेश किया है जिसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा चर्चा फिर से शुरू हो गई है और nitesh rane ने इस बार विधानसभा में वो साक्ष्य प्रस्तुत किया है। मैं आपको बता दूं कि कुछ महीनों पहले nitesh rane और narayan rane, narayan rane जो कि कैबिनेट मिनिस्टर हैं और nitesh rane जो कि एमएलए हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि disha सालियान के साथ दुराचार हुआ है, उसके बाद disha सालियान की हत्या की गई है और इस बात को लेकर के राजनीति काफ़ी गर्मा गई थी, हंगामा काफ़ी मच गया था महाराष्ट्र में। उसके बाद इन दोनों के ऊपर एफआईआर भी दर्ज कर दी गई थी Mumbai police में। Mumbai police ने इन्हें बुलाया भी पूछताछ के लिए और आठ घंटे की पूछताछ हुई और उसके बाद ऐसा लग रहा था कि राणे फैमिली बैकफुट पर आ चुकी है, लेकिन अचानक ही nitesh rane ने विधानसभा में एक पेन ड्राइव प्रस्तुत कर आरोप लगाया कि disha ने आत्महत्या नहीं की थी बल्कि उनकी गैंग रेप के बाद हत्या की गई थी। इतना ही नहीं, सदन में उन्होंने ये भी दावा किया है कि उनके पास इस घटना के गवाह भी हैं और एक रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने एक पेन ड्राइव उनके पास है, ऐसा वो कहते हैं, और उन्होंने disha सालियान के सामूहिक बलात्कार और हत्या के एक चश्मदीद गवाह के अपने सहयोगी अमित साटम के साथ मिलकर एक प्रतिलेख तैयार किया है और ये काफ़ी बड़ी एक भूचाल आने वाला है महाराष्ट्र की राजनीति में और disha सालियान मामले में। nitesh rane ने इस केस को लेकर के कई सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि अगर हम मान लें कि उसने आत्महत्या की है तो उस इमारत की सीसीटीवी फुटेज कहाँ है, क्यों गायब हुई है? इसके अलावा चौकीदार भी गायब है। उन्होंने आगे कहा कि आने जाने का रिकॉर्ड रखने वाले रजिस्टर से पेज नंबर आठ और नौ गायब है। उनका मंगेतर रोहन राय जो उनके साथ रहता था वह भी प्रत्यक्षदर्शी भी है, उसका पता नहीं चल रहा है। बीजेपी नेता ने कहा कि मैं पूरी जिम्मेवारी के साथ कहता हूं कि ये आत्महत्या नहीं बल्कि हत्या है। और उसके बाद से ही अब एक बार फिर से महाराष्ट्र में राजनीतिक सरगर्मी तेज हो चुकी है और देखना है कि आखिर इस disha सालियान की हत्या का जो मामला है वो कहाँ तक पहुँचता है और इसमें अब अगला एक्शन क्या होता है। और Mumbai police ने जो एफआईआर दर्ज किया nitesh rane के ऊपर, उसमें अब Mumbai police का रोल क्या होता है। और nitesh rane तो अब ये साफ कह रहे हैं कि उनके पास एक पेन ड्राइव है जिसमें सारे सबूत हैं। तो अगले अपडेट के लिए आप बने रहिए और ये काफ़ी गंभीर मामला है और इस मामले में लगातार मेरी नज़र बनी हुई है। जो भी अपडेट आएगा मैं आपको ज़रूर दूंगा। जय हिंद, जय भारत।